Hello everyone, good morning, welcome and welcome back to the new vlog. So guys, कैसे हो सब? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसे हैं आप। और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो जी ये दिन शुरू हो रहा है कपड़े धुलने से, मतलब ये व्लॉग शुरू हो रहा है कपड़े धुलने से, दिन तो नहीं शुरू हो रहा है लेकिन हाँ जी ये देखिए यहाँ पर मैंने सारे कपड़ों को वॉश करके ड्राई भी कर लिया है। अब चलिए फटाफट से इसको सूखने के लिए डाल देते हैं या फैला देते हैं। मैं एक्चुअली फैला दे वर्ड यूज़ करती हूँ तो काफ़ी कमेंट आते रहते हैं कि फैला दे क्यों बोलती हैं आप, सूखने के लिए डाल दिया है ये बोला करिए, बट बचपन से यही बोलती हूँ तो यही आदत है मेरी। और मैंने डोर मैट भी वॉश किए थे तो वो भी यहाँ पर देखिए डाले हैं, क्योंकि डोर मैट ना बहुत ज़्यादा गंदे होते हैं तो इसलिए मैंने इनको वॉश कर दिया था। और ये मैट तो मैंने वॉश नहीं की, ये तो बस यहाँ पर ना थोड़ा सा बच्चों ने पानी वानी गिरा दिया था तो डाली थी कि सूख जाएगी। और उधर वाली जो डोरी है ना उसमें तो कपड़े मैंने सारे डाल दिए हैं, कुछ और हैं, बहुत सारे हैं, कुछ नहीं बहुत सारे हैं। तो अब यहाँ पर रेलिंग डाल दूँगी। वैसे तो बालकनी धूप चली गई है, लेकिन मैंने शाम के टाइम पे ये कपड़े वॉश किए हैं तो मैंने सोचा चलो थोड़ा सा धूप क्या हवा लग जाएगी तो कम से कम थोड़े सूखेंगे। बाकी फिर मॉर्निंग में जब सुबह जब उठूंगी ना तो सबसे पहले कपड़े ही धूप में डाल देती हूँ, तो फिर मेरे को ना बहुत ईजी रहता है। जब तक नहाओ धो खाना पीना बनाना तब तक कपड़े आराम से सूख जाते हैं सुबह की धूप में। और आप लोगों के तरफ Holi की क्या तैयारियां चल रही हैं मुझे कमेंट करके आप लोग बताना। आपके घर में गुजिया पापड़ मटरी ये सब बनना स्टार्ट हुआ या नहीं हुआ, और अगर हो गया तो क्या-क्या बनना चालू हो गया है, मतलब क्या-क्या बन गया है, कमेंट करके मुझे बताइएगा ज़रूर। मैंने तो अभी सिर्फ चिप्स ही बनाए हैं। और बस देखिए मैं अभी आ गई हूँ अंदर, यहाँ पे डोर मैट जो है वो मैंने डाल दिए हैं, धुले थे ना। और यहाँ पर आयना यशी देखिए ये बबल्स मेकर जो होता है इससे कितने अच्छे अच्छे बबल्स बना रही हैं, इन लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है ये। यशी देखिए एंजॉय कर रही है, आयना बनाती जा रही है बबल और यशी उनको फोड़ती है ऐसे हाथ लगा के। फिर वो कह रही थी मम्मी, फिर आयना ना रोने लगी, कह रही मम्मी मैं तो फुलाती रह जाती हूँ, यशी तो एंजॉय करती है, अब आप फुलाओ तो हम दोनों एंजॉय करेंगे। तो मैंने कहा चलो ठीक है, अब मैं बबल फुलाऊंगी और तुम लोग इसमें खेलो। तो उसके बाद फिर काफ़ी देर मैं इनको खिलाती रही हूँ बाहर बालकनी में। उसके बाद अब यशी सब लोग अपने बारी बारी से बबल जो है फुला रहे हैं, बहुत अच्छा लगता है बबल जब उड़ता रहता है। और कुछ कुछ बबल तो थे वो काफ़ी देर तक उड़ रहे थे, एकदम छोटे छोटे साइज़ के थे लेकिन बहुत उड़ रहे थे। और बस यहाँ पे बबल वाला गेम जो है वो ख़त्म हो गया है। और आयना को मैंने भेजा था कुछ सामान लाने के लिए, तो अब, अब मेरे को ना बहुत आराम हो गया। जैसे पहले कुछ सामान वामान लाना रहता था ना तो मुझे जाना पड़ता था, लेकिन अभी मैं साइकिल जब से है तो आयना को बोल देती हूँ तो लेके आ जाती हूँ।
फिर एक दिन छोड़ के रौनक का है।
हम्म कौन रौनक?
मेरी दोस्त है स्कूल की।
हम्म हम्म क्या लाया दिखाओ बेटा।
दीदी दिखाना क्या लाई हो
तो आज है आयना की फ्रेंड का बर्थडे तो आज ही इनवाइट करने के लिए वो अभी आई थी। पहले से बताती तो गिफ्ट भी मैं मंगवा देती, लेकिन नहीं मालूम था पहले, अभी आई है और बोली कि छः बजे इनको भेज दीजिएगा। तो अभी तो फ़िलहाल मैं चॉकलेट ही मंगा पाई हूँ, क्योंकि आयना यहीं कॉलोनी में ही चली गई थी तो वहीं से लेकर के आ गई है। अब मैं इसको कर दे रही हूँ पैक। पहले आयना बोली थी मैं पैक करूँगी, मैंने कहा नहीं, तुमसे उतना अच्छे से नहीं बनेगा, मैं ही कर देती हूँ। और बस यहाँ पर पैक हो गई है। ये लोग जब भी वाली चॉकलेट लेकर के आती ना तो कहती है, मम्मी, ये वाली हमें दे दो। <laughs> ऐसी इन लोग का हमेशा बचपन से रहता है। अब तो खैर बड़ी हो गई हैं, अब उतना नहीं, लेकिन पहले बहुत करती थी। गिफ्ट लेकर के आती थी किसी और के लिए और उसको कहती थी, नहीं, हम नहीं देंगे, हम खुद ही रखेंगे। तो यहाँ पर गिफ्ट जो है वो पैक कर दिया है मैंने। अब मैं इन दोनों को करूँगी रेडी। पहले तो इनकी मैं ड्रेस निकालूँगी क्या मुझे पहनाना है। और इन्होंने ना शाम को अभी मिल्क भी नहीं पिया है तो जाना तो इनको छः बजे है। छः क्या साढ़े छः बजे तक मैं भेजूँगी, लेकिन अभी उससे पहले भी तो पाँच ही बज रहे हैं तो मैं इनको दे देती हूँ मिल्क। तो ये लोग मिल्क पी लें और उसके बाद फिर मिल्क पीने के बाद इन लोगों को करूँगी तैयार, क्योंकि टाइम भी लग जाएगा। अब इनके पहले तो मुझे ड्रेस ढूंढनी है कि कौन सी क्या पहनेंगी, और इनके नाटक भी तो रहते हैं बहुत, ये नहीं पहनेंगे, वो पहनेंगे, वो नहीं पहनेंगे, ये पहनेंगे। तो बस इनका पहले तो मिल्क पीने देते हैं। दोनों को मैंने आयना और यशी दोनों को दे दिया है। और आयना का स्वेटर आप लोग देखो कैसे बटन बंद करा है ऊपर नीचे करके। बस वो लोग जब तक मिल्क फिनिश कर रही हैं तब तक मैं यहाँ पर उनकी ड्रेसेस निकाल रही हूँ। और अभी जब मैं नागपुर से आई थी ना, तब फिर मैंने सारी जो ये ऐसी फ्रॉक वगैरह थी, पहले तो ये अलमारी में रखी हुई थी, लेकिन ये जगह बहुत घेरती हैं और दिक्कत होती है इनको अलमारी में रखने में, तो इसीलिए मैंने बेड में डाल दिया था। फिर मैंने इनकी ड्रेस जो है वो निकाल ली है और आयना को पहनाऊंगी ये। फ्रेंड्स, Holi आ रही है और Holi में तो ये जो एक टैग लाइन है ना, बुरा ना मानो Holi है, ये बोल करके आपके पूरे स्किन की, आपके पूरे बालों की धज्जियां उड़ा दी जाती हैं। बट पहले क्या होता था ना, पहले जो कलर्स होते थे वो नेचुरल चीज़ों से बने होते थे, जैसे फ्लावर, बेरीज, स्पाइसेस। बट आजकल के जो कलर्स है ना, ये केमिकल केमिकल से बने होते हैं और ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। ये आपके बालों को ड्राई, रफ, फ्रिजी ये सब बनाते हैं। अब आप लोग एक एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, अगर आप Holi खेल रहे हैं, Holi खेलते खेलते आप थक जाओगे, फिर आपको लगेगा चलो थोड़ी देर रेस्ट कर लिया जाए, और जब तक आप रेस्ट करते हो तब तक आपके बालों में जो कलर होता है वो आपकी स्कैल्प में एब्जॉर्ब होता है और उसका जो नेगेटिव इम्पैक्ट होता है या हार्मफुल इफेक्ट होते हैं वो आपके बालों में, स्कैल्प में एब्जॉर्ब होता है, तो उसकी वजह से आपके बालों पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है और आपके बाल ख़राब होते हैं। बट अगर आप अपने बालों पे ऑयलिंग करके रखेंगे तो आपको कम इफेक्ट देखने को मिलेगा, जैसे क्योंकि ड्राई जो हेयर होते हैं ना वो पानी कलर ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं, ऑयली हेयर्स के कंपैरिजन में। तो इसीलिए मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ Nature Sure का Jonk तेल, जो कि लीच थेरेपी से बना है, जिसे रोम और इजिप्ट के वैदिक भी बहुत पसंद करते हैं।
Jonk तेल लगाने से आपका स्कैल्प हेल्दी तो होगा ही, बट साथ में ही आपके सर में हार्मफुल कलर की एब्जॉर्प्शन भी कम करेगा। ये स्कैल्प में जाकर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाता है और बालों को नरिश करता है, जिससे ड्राई स्कैल्प, डैंड्रफ जैसे समस्या नहीं होती। और इसके यूज़ से इन्फ्लामेटरी स्कैल्प की प्रॉब्लम भी दूर हो जाती है, जो अक्सर लोगों को ये हार्मफुल कलर यूज़ करने से हो जाती है। ये Nature Sure का jonk oil 100% safe and natural है एंड यूज़ करना भी इजी है। Holi खेलने से पहले जस्ट आपको अच्छे से अपने हेयर में इसे अप्लाई करना है और Holi के बाद जब आप हेयर वॉश करोगे तो स्कैल्प से सारे कलर निकल जाएंगे और आपको मिलेगा शाइनी एंड हेल्दी हेयर।
तो इस Holi आप भी यूज करिए Nature Sure का Jonk तेल और Holi को एंजॉय करिए।
ये वीडियो है शाम का, सारे कपड़े जो है वो सूख ही गए हैं, तो फिर मैं आ गई थी यहाँ से उठाने के लिए। और वैसे भी ज़्यादा मतलब सूखे तो नहीं है, हैं तो सब गीले ही, लेकिन अब रात में यहाँ पे डालने का कोई मतलब नहीं है, तो इसीलिए मैं सारे कपड़े हटा दे रही हूँ, क्योंकि रात में क्या होता है, कभी हो सकता है हवा चल जाए, मौसम बदल जाए, बारिश हो जाए, तो और पूरे कपड़े जो है वो ख़राब हो जाएंगे। तो रात में कभी मैं बालकनी में कोई भी कपड़े जो है वो नहीं छोड़ती हूँ, भले मैं चेयर में रख दूँ और उसके बाद फिर सुबह दोबारा से मुझे फैलाना पड़ जाए। तो बस वहाँ से कपड़े उठा करके लेके आ गई मैं, और मेरी साड़ी जो है वो गीली हो रही थी तो मैंने चेंज कर ली है। और बस ये वही शाम का ही वीडियो है। तो मैं यहाँ पर रख रही हूँ, बर्तन सेट कर रही हूँ। थोड़ी देर पहले जो मेड आई थी वो थोड़ी देर पहले क्या वो चार बजे करके गई, तो फिर बर्तन हटा दिए मैंने। अब मैं बनाऊँगी अपनी शाम वाली चाय, गर्मा गर्म चाय पीऊँगी और बच्चे को अभी तैयार करूँगी, लेकिन उससे पहले यहाँ पर मैं सोच रही थी कि चाय जो है वो पी लूँ पहले, उसके बाद मैं तैयार करूँ। तो यशी भी बोल रही मैं भी आपके हेल्प करूँगी, तो अदरक मैंने इसको दे दिए कूटने के लिए।
अदरक आपने डाला नहीं
डाला लेकिन सारी हमने डाली बस एक ही मैंने।
तो क्या हुआ, आप छोटा बच्चा हो ना मेरा, तो क्या हुआ, आपने अदरक तो डाल दी ना, अदरक तो डाल दी ना यशी ने।
नहीं मुझे बनानी थी पूरी। लेकिन पूरी बनानी थी।
पूरी चाय बना तो रही हूँ, आप ही तो चाय पका रही हो। देखो जब तक चाय पकेगी तब तक आप इसे देखना। छोटी बच्ची, प्यारी बच्ची।
मैं डालूंगी क्या वो बच्चे क्यों नहीं पकड़ पाते हैं?
तो जी चाय जो है वो मैं छान के पी लेती हूँ और उसके बाद चलिए इनको दिखाती हूँ मैं कैसे रेडी करने वाली हूँ। तो यहाँ पर पहले ये जो दरवाज़ा है ना, यहाँ पे लाइट बंद है, तो यहाँ की लाइट खोल देते क्योंकि अभी आईना ऊपर आई नहीं है और हो गया है अंधेरा। तो जब सीढ़ियों पे आएगी ना तो वहीं से चिल्लाती है मम्मी लाइट खोल दो, इसीलिए मैंने पहले ही खोल दी है। और चाय जो है वो छान तो ली थी पर पी नहीं है, तो मैं पहले चाय यहाँ पर पीऊँगी। ब्रेड ले आई हूँ, ब्रेड मैंने फ्राई नहीं किए हैं। मैं सोच रही थी मैं यशी को ऐसे ही खिला दूँगी क्योंकि मुझे ब्रेड फ्राई करने में आलस आता है, लेकिन ये लोग बोलती हैं तो फिर मैं कर देती हूँ।
तो बस चाय वाय पी के और अब यहाँ पर इनको ड्रेस जो है पहना दिया है मैंने, ये इनर पहना दिया है क्योंकि अभी थोड़ा शाम के टाइम पे बच्चों को बाहर ठंडी लगेगी, घर के अंदर तो नहीं है लेकिन बाहर ज़रूर लगेगी, तो वाइट कलर का इनर पहना दिया है। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताना मैंने इनको कैसा रेडी किया है। और दोनों का सेम वाइट कलर का इनर है, थोड़ा सा क्लिप वगैरह और लगा देती हूँ हेयर बैंड। आयना के हाथ में जो हेयर बैंड है ना पिंक कलर का, वही हेयर बैंड ये लगाने वाली थी यशी, मैचिंग का उसने निकाल के रखा था, लेकिन फिर क्या हुआ कि मुझसे वो लगाते लगाते टूट गया।
तो गाइस अभी ना शाम के सात बज रहे हैं और बाहर देखिए एकदम अंधेरा हो चुका है और बच्चे गए हैं बर्थडे पार्टी में, उसके फ्रेंड का बर्थडे है और वहाँ से खाना वाना खा करके ही आएँगे। अब मुझे पहले तो हस्बैंड को कॉल करना है, पूछना है कि क्या खाना बनाना है, क्योंकि सिर्फ अपने लिए और उनके लिए ही बनाना है। अब देखते हैं, फ़िलहाल फ़ोन फ़िलहाल जा रही हूँ फ़ोन चार्जिंग में लगाना है, चार्ज नहीं है बिल्कुल।
तो यहाँ पर देखिए आयना और यशी दोनों आ गई हैं। आयना पहले पीछे चल रही है लेकिन यशी आगे है और उसको रिटर्न गिफ्ट में ये मिला है तो वो ही मुझे दिखा रही थी। और अब करूँगी इनसे बातें, खाने की तैयारी करूँगी और इस ब्लॉग को करूँगी यहीं पे एंड। ब्लॉग कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं न्यू ब्लॉग में, बाय बाय, टेक केयर।